एक बच्चा है मेरे पास आया था, आठ साल का बच्चा है, बहुत पुअरली कंट्रोल्ड हेडेक, बहुत सीवियर हेडेक्स, बार बार हेडेक हो रहे हैं। मैं जब भी बच्चे से सवाल पूछता, बच्चे की मदर मुझे बोलने ही नहीं देती, वो अपने आप ही शुरू हो जाती थी। मैंने दोनों बच्चे और मदर का सेपरेटली इंटरव्यू लिया। बात करने में पता चला, जैसे ही बच्चा घर पे आया तो मदर पहले शुरू हो जाएगी, क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, कुछ तकलीफ तो नहीं हुई, तूने खाना खाया कि नहीं खाया, पूरा खाया कि नहीं खाया, दूसरे किसी बच्चे ने खाना खाया या नहीं खाया, उसको तूने खाना दिया या नहीं दिया, कुछ कैंटीन से खाया था नहीं खाया था। तो बच्चा जब घर पे पहुंचता है उसे चाहिए दो मिनट की शांति, बट उसे दो मिनट की शांति ही नहीं मिल रही। मदर कंटिन्यूसली शुरू हो गई।
नमस्कार, Sehatnama देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत। एक बार फिर बात आज के एपिसोड में बच्चों से रिलेटेड ही करने जा रहे हैं। बच्चों को भी बेचैनी, anxiety, हेडेक यानी सिर दर्द होता है और उसके क्या रीज़न होते हैं आप जानकर हैरान हो जाएंगे। Dr Sumeet Dhawan ji, child neurologist, बताने जा रहे हैं एक केस जो उन्होंने सॉल्व किया।
तो मैं आपको एक एक्चुअल केस सिनेरियो बताने वाला हूँ। केस सिनेरियो मतलब एक, एक रियल स्टोरी है। एक बच्चा है मेरे पास आया था, आठ साल का बच्चा है, बहुत पुअरली कंट्रोल्ड हेडेक, बहुत सीवियर हेडेक्स, बार बार हेडेक हो रहे हैं, बच्चा स्कूल नहीं जा पा रहा है, पंद्रह दिन से छुट्टी पर है। अब क्या करें, पेरेंट्स परेशान हैं, उन्होंने दस डॉक्टर को दिखा दिया बट उनको सोल्यूशन नहीं मिला। उन्हें हेडेक की दुनिया में, मार्केट में जितनी दवाइयाँ हैं सारी दे दी, पर फ़र्क नहीं पड़ रहा था। तो उसमें हमने क्या किया, अब जब हमने देखा तो बच्चा अकेला बच्चा था, पेरेंट्स का इकलौता बच्चा था, आठ साल का था, पेरेंट्स वर्किंग थे, मदर हाउसवाइफ थी, फादर बैंक में जॉब करते थे, फादर दिल्ली में वर्क करते थे, मदर यहाँ पर हमारे शहर Chandigarh में ही रहती थी और साथ में उसके लाड प्यार करने वाले दादा दादी थे। तो दूसरा मैंने नोटिस किया, तो कभी भी हमारे पास कोई बच्चा आता है, हेडेक होता है, तो मैं हमेशा उनका माहौल के बारे में पता करता हूँ। तो मैंने उनसे पूछा कि ओके, हेडेक कब होता है, क्या होता है। दूसरा चीज़, मैं जब भी बच्चे से सवाल पूछता, बच्चे की मदर मुझे बोलने ही नहीं देती, वो अपने आप ही शुरू हो जाती थी। तो फिर मुझे कुछ यहाँ से अंदाज़ा आया कि शायद मदर का इंटरफेरेंस कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, तो इसलिए मैंने दोनों बच्चे और मदर का सेपरेटली इंटरव्यू लिया। तो मुझे बात करने में पता चला ग्रैंड पेरेंट्स के साथ, हाँ ये बच्चे के हमेशा पीछे पड़े रहती है, कंटिन्यूस सवाल पे सवाल, सवाल पे सवाल चल, चलते रहते हैं। जैसे कि जैसे बच्चा घर पे आया तो मदर पहले शुरू हो जाएगी, क्या हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, कुछ तकलीफ तो नहीं हुई, तूने खाना खाया कि नहीं खाया, पूरा खाया कि नहीं खाया, दूसरे किसी बच्चे ने खाना खाया या नहीं खाया, उसको तूने खाना दिया या नहीं दिया, कुछ कैंटीन से खाया था नहीं खाया था। तो बच्चा जब घर पे पहुंचता है उसे चाहिए दो मिनट की शांति, बट उसे दो मिनट की शांति ही नहीं मिल रही। मदर कंटिन्यूसली शुरू हो गई। फिर मदर का शुरू हो गया कि जब तू खाना खा ले, अब ये खा ले, अब वो खा ले, चावल क्यों नहीं खा रहा है, तूने सिर्फ एक रोटी क्यों खाई, मदर कंस्टेंटली पीछे पड़ी है। फिर उसके बाद चल तू अब खेलने चले जा, अब आधा घंटा ही तूने खेलना है। अब बच्चों को खेलना पसंद है, वहाँ पे मदर के रिस्ट्रिक्शंस आने लग गए कि, कि तू आ, आधा घंटा ही खेलेगा, बच्चा खेलना चाहता है आधा एक घंटा, मदर चाहती है कि तू घर के कंपाउंड में ही खेल, बच्चा खेलना चाहता है पार्क में जाके, तो बच्चे को अपने मन की करने नहीं मिल रही है। बच्चे आजकल चाहते हैं टीवी, मोबाइल, यूट्यूब, तो वो बच्चा भी मस्त है हमारा बच्चा, उसे एक एक डेढ़ घंटा देखना पसंद है, कार्टून देखना पसंद है। वहाँ पे भी रिस्ट्रिक्शंस आना शुरू हो गई। मदर कॉन्स्टेंटली पोक करते रहेगी कि बोलते रहेगी कि टीवी बंद कर दे, ये मत कर ले, चल पढ़ ले, ये मत कर। तो क्या होता है, बच्चे की लाइफ में बहुत ही दखल अंदाजी हो रही थी। कंटिन्यूसली बच्चे के दिमाग में एक ही चीज़ आ रही थी, क्रिटिसिज्म, ये मत कर, वो मत कर, इससे मत मिल, उससे मत मिल, अभी पढ़ ले, अभी सो ले, अभी टीवी मत कर। तो इसके वजह से बच्चे के माइंड में काफ़ी स्ट्रेस आ रहा था। मदर का over involvement, over protective nature ही बच्चे के लिए हेडेक कॉज कर रहा था। अब ये हुआ क्यों? अब उसका पार्टली रीज़न ये था कि पहले मदर वर्किंग थी, अभी पिछले एक साल से उसने कोविड की वजह से जॉब नहीं कर पा रही थी, जॉब नहीं था, तो फुल टाइम वो अपने बच्चे पे दे रही थी। उन्हें लग रहा था कि मैं बच्चे के विकास के लिए पूरा हंड्रेड परसेंट फोकस करूँ, लेकिन ओवर इन्वॉल्वमेंट बच्चे के साथ, कांस्टेंट सुपरविजन, हमेशा बच्चे की लाइफ में दखल अंदाजी करना भी एक कारण रहता है बच्चे की स्ट्रेस में। इस केस में हमने नोटिस किया कि मदर ही एंग्शियस थी। ऐसा नहीं था कि वो सिर्फ बच्चे के पीछे पड़ी थी, वो सारा टाइम अपने हस्बैंड के पीछे भी कि आप ऐसे मत करो, इसको ये मत दिलाओ, उसको ये मत दिलाओ। तो जब फादर छुट्टी पे जॉब से अपने घर पे आते थे वीकेंड पे, बच्चा बहुत खुश रहता था क्योंकि फादर उसे थोड़ा बहुत वॉक करा ले जाते थे, उसे गुरुद्वारे में ले जाते थे, थोड़ा सा पढ़ाई से उसे ब्रेक मिलता था। तो उसे हेडेक सिर्फ मंडे टू फ्राइडे होता था, सैटरडे संडे बच्चा बिल्कुल चिल रहता था क्योंकि उसके फादर रहते थे। अब पता चला कि फादर काफ़ी ईजी गोइंग है, चिल पर्सनालिटी है, बच्चे की बात सुन रहे हैं, बच्चे की बात पे इन्वॉल्व हो रहे हैं, दोनों साथ में बैठ के गेम्स खेल रहे हैं, लेकिन वो चीज़ मंडे टू फ्राइडे मदर के साथ नहीं हो रही थी। तो इसमें हमें पता चला एक, बच्चे के माइंड पे काफ़ी तनाव है, पढ़ाई का नहीं है, but constant supervision, constant involvement, constant over involvement की वजह से हो रहा है। तो बच्चों में भी एंजाइटी कॉमन है, बच्चों में भी हेडेक कॉमन है। बच्चों में हेडेक का रीज़न आमतौर पे हमारा पेरेंटिंग रहता है, ओवर इन्वॉल्वमेंट रहता है या माहौल रहता है। तो इसे ट्रीट करने के लिए हमने क्या किया, हमने एक शेड्यूल बना लिया। मदर को हमने एक बच्चे और मदर के साथ बैठ के एक हमने टाइम टेबल बनाया। टाइम टेबल में हमने फिक्स कर दिया, ओके आप इस टाइम पे खाना खा लोगे, दो घंटा आप पढ़ लोगे, एक घंटा आप बाहर जाके खेल सकते हो, आधा घंटा जाके आप टीवी, मोबाइल, यूट्यूब आप देख सकते हो। फिर हम साथ में बैठ के खाना खाएंगे। साथ में बैठ के खाना खाना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। और फिर हम बाद में वॉक पे जाएंगे, गुरुद्वारे पे वॉक पे जाएंगे, ग्रैंडफादर के साथ बच्चा वॉक पे जाने लग गया और हम टाइम पे सोएंगे। साथ में हमने simple steps like meditation, deep breathing exercises और सिंपल एक्टिविटीज़ इनकॉर्पोरेट कर लिए। तो इससे हमें क्या पता चलता है, कांस्टेंट सुपरविजन, पेरेंट्स की एंजाइटी, पेरेंट्स का ओवर प्रोटेक्टिव नेचर ही बच्चे के लिए एक स्ट्रेस बन जाता है, उसकी वजह से हेडेक हो जाता है। हमने इस बच्चे के ट्रीटमेंट में कोई मेडिसिन यूज़ नहीं किए, दो हफ्ते में बच्चे के हेडेक 50% कम हो गए और डेढ़ महीने में बच्चे के हेडेक्स ऑलमोस्ट 90% कम हो गए। तो सिर्फ बिहेवियर थेरेपी, Micro scheduling therapy, parent involvement, parent training therapy से हमने इस तरह बच्चे का हेडेक ठीक किया।